तोड़ा आगिया तोड़ा आगिया कि हमारे प्ली स्टेशन पक्ता डंगा को बहुत बड़ी कामयावी हासल हुई है तो जो इंसिडेंट है एक जरीना बेगम हमारे पस कम्पलेनेंट आती है प्लीस पोस्ट रिहाडी में जो लडोर की रहने वाली है तो वो अपना इंसिडेंट नेरेट करती है कि मैं ऐसे अंफला जेल के पास जा रही थी तो एक स्कूटी राइडर ने मेरे हाथ से मुबाइल शीन लिया और वो वहाँ से फरार हो गया तो इसके बेसिस पे हमने FIR रेजिस्टर किया FIR नमबर 10-2021 अंडर सेक्शन 382 IPC फ्लीस टेशन पाकर डंगा में पर्चा लगा तो हमने अपनी तबतीश जारी की उसके तबतीश के बेसिस पे हमें कोई CCTV फूटेज मिला जिसमें के एक सस्पेक्ट हमें आइडेंटिफाई हुआ जिसका नाम था अमन शर्मा जो गिंदर शर्मा इसके बाप का नाम है ये गुमट का रहने वाला है इसका नाम मुसा मुसा के नाम से जाना जाता है जब हमने इसको लाया तो इसके डिस्क्लोजर पे हमने 41 मुबाइल्स रिकवर किये हैं और इसमें हमारी जो टीम थी स्पेशली पकड़ अंगा इसे चो अजीत सिंग पूरब इंस्पेक्टर पूरब जो के अभी इंचार्ज हैं प्लीस पोस्ट परेड के और हमारे प्लीस पोस्ट रिहाडी के इंचार्ज है शकील मनहास इन्होंने बहुत अच्छा काम किया इसमें तो जिसमें के हमारे पास अभी 41 मुबाइल रिकवर हुए हैं मेरी जर्नल पब्लिक से ये एपील है कि ऐसे आज कल इंसिडेंट बहुत हो रहे हैं स्नेचिंग के जो के राइडर स्कूटी पे आते हैं और आपको मुबाइल हाथ से चीन के ले जाते हैं तो इन लोगों से आप थोड़ा एवेर रहे हैं और अगर कभी भी ऐसा कोई इंसिडेंट होता है तो प्लीस को तुरांत रिपोर्ट करें तेंक्यू अगर वो भी होगा तो वो मुझे लगता इसी में मुबाइल रिकावर हो गया है वो भी हो गया है तो जल्दी हमें उसमें वी कामयाभी मिलेगी वो घर में चोरी हुई थी उसमें हम कर रहे है जिस तरह चोरी की वारदाते बढ़ रही है और यह जो नक्सिस इस समय एक्टिव है फर्दर कोस और एक्शन पुलीस का क्या रहने वाला है ताकि यह चोरी की वारदाते बढ़ रहे हैं इनको जड़ से कटम देया जाए दिखिए चोरी पहली बार तो हुई नहीं है पहले भी होती थी आज भी हो रही है तो प्लीस इसमें हम एक्स्ट्रा एफट करके हम जो भी CCTV footage, technical evidence जितना होता हम उसको भी analyze करके हम आपको अश्वस्त करना चाहते हैं कि इसमें हम जल्दी काम्याबी हसल करेंगे और प्रवेंट्यू लेवल पर भी हम प्रवेंचन पर ध्यान दे रहे हैं तो उसमें भी आपको results देखने को मिलेंगे आपने CCTV camera का जिक्र किया तो प्रीज के भी कही CCTV camera जो है समय different है तो ऐसे में आपने ये चीज़ notice में लाई है higher authorities की और दूसरा जो local यहां पर जिनकी commercial shops हैं उनको किस तरह की instruction देखने CCTV camera इंस्टाल कराने को लेगा अभी recently एक मोहीम हमने चलाई है कि हम लोगों से ही help self group पे ही जैसे committees हैं महला welfare committee है अभी एक दारू गिला welfare committee है उन्होंने अपने पूरे वार्ड में वो लगाए हैं तो हमने बाकी भी लोगों से अपील की है जितने market association हैं उनके साथ भी हम बात करके हमने बहुत सारी जगह पर cover करवाया है CC TV footage से तो इस पर भी काम चल रहा है ओल्ड city में लोगों पर कहीं न कहीं लेखा जाता है पुलीस उन्हें बोलती है यहां पर पार्क नहीं कर सकते वहां पर पार्क नहीं कर सकते क्योंकि आप चोरी की घटना जो है वो बढ़ रही है कि उनके पुलीस पर ही प्रेशर है तो ही यह प्लीस में आप ठोड़ा अगया